आज शाम की चाय के साथ मुझे कुछ स्पाइसी, चटपटा और टेस्टी खाने का मन हो रहा था, पर इतनी गर्मी में ज़्यादा देर तक kitchen में काम करने का तो बिल्कुल भी मन नहीं था। तो चलिए आज बनाते हैं Chatkhara Aloo Kabab और साथ में बनाएंगे tandoori chai, जिसे खा के तो मज़ा ही आ जाएगा। और ये बहुत ही जल्दी से बन जाता है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है और इसे बनाने के लिए बहुत सारी सामग्री की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आलूओं को उबालने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो आलू लिया है। आलू को आप चाहें तो कुकर में भी उबाल सकते हैं, मैंने इसे भगोने में ही उबाल लिया है। आलू को छील लेंगे और इसे हमें सबसे पहले ग्रेट कर लेना है। तो अगर आप चाहें तो इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं, मगर इसे एकदम बारीक करना है, कोई भी आलू का इसमें बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। तो आलू को ग्रेट करने के बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून दरदरा कुटा हुआ धनिया के बीज, एक टीस्पून हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे या फिर आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून जीरे का पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून मैंने इसमें डाला है चाट मसाला, आधा टीस्पून गरम मसाले का पाउडर और एक टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक डालिएगा। साथ में डालेंगे दो हरी मिर्च को बारीक काट के, एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे, आप इसे दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं। और एक टीस्पून मैंने इसमें नींबू का रस डाला है, नींबू के रस की जगह पे आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के डालेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड को मिक्सी में डाल के पीस लिया है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से ब्रेड क्रम्ब तैयार करके इसमें डाला है और अच्छे से इसे हमें मिला लेना है। अब सारे चीज़ों को अच्छे से मिला के हमें अभी इसको एक तरफ रख देंगे और हम Chatkhara Aloo Kabab बना रहे हैं। तो चलिए चटकारा मसाला भी तैयार करते हैं। चटकारा मसाला बनाने के लिए लेंगे आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, आधा टीस्पून मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाला है, आधा टीस्पून से थोड़ा सा कम मैंने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है और एक टीस्पून हम इसमें डाल देंगे दरदरा कुटा हुआ धनिया के बीज और एक टीस्पून मैंने इसमें कसूरी मेथी डाला है। साथ में डाल देंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल, बिल्कुल ऑप्शनल है पर इससे लुक बहुत ही अच्छा आता है। और इसके साथ इसमें एक चम्मच मैदा डालेंगे। मैदा की जगह पे आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। सारे चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है। तो इस मसाले में पानी वगैरह कुछ नहीं ऐड करना है, इसे ऐसे ही ड्राई ही रखना है। और आलू का जो हमने डो लगा के तैयार किया था, इससे हम, हम कबाब का शेप देंगे। शेप आप कोई भी दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। मैंने इसको ऐसे ही एकदम गोल जैसे हम टिक्की बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही शेप दिया है। फटाफट से इस तरीके से ये बन के रेडी हो जाता है। और इसको बनाने के बाद मसाले से अच्छे से कोट कर लेना है। जो एक्स्ट्रा मसाला इसके ऊपर है उसे हमें झाड़ के अलग कर लेना है।
तो बहुत ही आसान है इसको बनाना, आप कभी भी इसको फटाफट बना सकते हैं, चाय के साथ हो या फिर मेहमानों के लिए भी आप इसको बना सकते हैं। बनाने में बहुत ज़्यादा सामग्री की भी ज़रूरत नहीं है और इसको बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है और इतना सिंपल और इतना इजी है कि आप इसे मतलब कभी भी बना के खा सकते हैं। तो इस तरीके से सारे आलू कबाब हमने यहाँ पे बना के रेडी कर लेना है। उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे और इसको फ्राई करने के लिए बहुत ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं है। आप दो से तीन चम्मच तेल में भी इसको दोनों तरफ से पलट के सेक सकते हैं। तो टिक्की बना के मैंने रेडी कर लिया है। चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो मैंने इसे आज थोड़ा सा ज़्यादा तेल में इसको फ्राई किया है। वैसे अगर आप कम तेल में सेकना चाहते हैं तो भी आप इसको दोनों तरफ से दो से तीन चम्मच तेल डाल के तवे या पैन में इसे दोनों तरफ से क्रिस्पी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कबाब यहाँ तेल में डाल दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। जब एक तरफ से ये थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाए इस पर तब हम इसे पलट लेंगे और इसको आपको सेकने में दो से तीन मिनट लगेगा। जब ये दोनों तरफ से क्रिस्पी हो जाए तो तेल से हमें इसे निकाल लेना है। जो बचा हुआ कबाब था इसे भी हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। और अब हम चलते हैं tandoori chai बनाते हैं, जिससे इस कबाब का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चाय बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पैन रखा है, इसमें हम डाल देंगे। यहाँ पे मैं आज दो कप चाय बना रही हूँ, तो इसमें पानी हम इस चाय में थोड़ा कम ही डालते हैं, तो आधा कप मैंने इसमें पानी डाला है। tandoori chai बनाने के लिए हमें इस तरीके का कोई भी मिट्टी का छोटा बर्तन चाहिए। मैंने यहाँ पे कुल्हड़ लिया है और इसे हमें दूसरे बर्नर पे रख देना है। इसे अच्छे से गर्म करना है, तो इसको थोड़े थोड़े देर पे हम पलट ले पलटते रहेंगे और इतने देर में यहाँ पे चाय भी बन के रेडी हो जाएगी। तो जब तक चाय का पानी गर्म होता है, मैंने यहाँ पे लिया है अदरक और दो हरी इलायची। और आप इसमें अगर मसाले वाली चाय बनाना चाहते हैं तो लौंग या दालचीनी जो भी आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। मुझे पर्सनली इस तरीके का मतलब सिर्फ अदरक वाली चाय ही पसंद आती है और इलायची भी मैं चाय में बहुत ही कम डालती हूँ। तो आज मैंने यहाँ पे इलायची वाली चाय बनाया है। चाय जब पानी में अच्छे से उबाल आने लगे तब हम इसमें चाय की पत्ती डाल देंगे और अच्छे से इसे हमें उबाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच चाय की पत्ती इसमें डाल दिया है और ये जो मिट्टी का कुल्हड़ है इसे हमें थोड़ी थोड़ी देरी पे इस तरीके से पलटते रहना है ताकि सब तरफ से अच्छे से ये गर्म हो जाए। और चाय में मैंने यहाँ पे डेढ़ कप दूध डाल दिया है। इस चाय को थोड़ा सा ज़्यादा दूध के साथ बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो जब चाय में अच्छे से उबाल आने लगे तब मैंने इसमें चीनी डाल दिया है। दो छोटी चम्मच मैंने इसमें चीनी डाला है। आपको जैसा मीठा पसंद हो आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। और चाय को अच्छे से हमें उबाल लेना है। तो जब चाय अच्छे से उबलने लगा है तो देखिए मैंने इसे हटा लिया है। और ये जो मिट्टी का बर्तन है इसको अब अंदर से भी अच्छे से हमें गर्म करना है। तो इस बर्नर पे मैंने इसको रख के इस तरीके से पलट दिया है ताकि अंदर से भी अच्छे से ये गर्म हो जाए। चाय को हमें किसी बर्तन में छान लेना है।
कोई भी भगोना या फिर उसी चाय के बर्तन को आप रख सकते हैं। मिट्टी के कुल्हड़ को मैंने इसके अंदर रख दिया है और अब हम इसमें अंदर चाय डालेंगे और एकदम इससे एकदम स्मोकी फ्लेवर, मिट्टी के बर्तन का जो स्मोकी फ्लेवर होता है वो चाय के अंदर आ जाता है और ये चाय बहुत ही टेस्टी लगती है। आप कभी-कभी इस तरीके का चाय पी सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से मिट्टी के कुल्हड़ को मैंने चाय में अच्छे से चारों तरफ घुमा दिया है। चाय थोड़ी सी कम है ना, तो इस तरीके से अच्छे से घुमा लेंगे और दो मिनट के लिए चाय को हमें फिर से मिट्टी के बर्तन के साथ ही उबाल लेना है। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये tandoori chai भी बन गई हमारी, रेडी हो गई है। तो चलिए अब हम चाय को कप में निकाल लेते हैं। तो चाय पत्ती तो मैंने पहले से ही छान के अलग कर दिया था, तो चाय को अब छानने की ज़रूरत नहीं है। हमारी चाय भी रेडी हो गई है। इतने देर में मैंने जो दूसरा बैच था कबाब का उसे भी फ्राई करके रेडी कर लिया है। तो आप इसे हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ परोस सकते हैं। वैसे ही हरी चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। चटनी मैंने पहले से ही बना के रेडी कर रखा था। कम बजट में टेस्टी मज़ेदार कबाब जिसे खा के दिल खुश हो जाएगा। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।